माननीय श्री योगी आदित्यनाथ जी को पुनः उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री व माननीय श्री केशव प्रसाद मौर्य जी एवं माननीय श्री ब्रजेश पाठक जी को उप मुख्यमंत्री बनने पर और समस्त मंत्रिमंडल को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। मैं पवन सिंह चौहान सीतापुर से भाजपा एमएलसी पद का प्रत्याशी, आप सभी मतदाताओं के आशीर्वाद का आकांक्षी।
उत्तर प्रदेश की सत्ता दूसरी बार संभालने के बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कामकाज को लगातार गति देने में जुटे हुए हैं। लखनऊ में आज बैठक के दौरान cm yogi ने अपनी टीम के विधायकों को नई जिम्मेदारी सौंपी है। उन्होंने प्रदेश के प्रत्येक विधायक को एक-एक परिषदीय विद्यालय गोद लेने का निर्देश दिया है। यूपी में 4 अप्रैल से श्रावस्ती जिले से स्कूल चलो अभियान की शुरुआत होगी। सीएम ने कहा कि इसको लेकर विभाग सभी तैयारी कर ले। हर बेसिक शिक्षा परिषद के विद्यालयों में शिक्षकों की तैनाती हो। उन्होंने अपने निर्देशों में कहा कि बेसिक शिक्षा से जुड़े हर विद्यालय में पेयजल, टॉयलेट, स्मार्ट क्लास और फर्नीचर की व्यवस्था सुनिश्चित करें। इसके साथ ही बच्चों की यूनिफॉर्म और जूते मोजे की भी व्यवस्था हो। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रत्येक प्राथमिक विद्यालय को सभी बुनियादी सुविधाओं से लैस किया जाना सरकार का प्राथमिक प्रयास है। सीएम ने यह भी निर्देश दिए कि निजी संस्थाओं, स्कूल के पुराने विद्यार्थियों को अभियान चलाकर इस मुहिम से जोड़ा जाए। जिस जनपद में जहां साक्षरता की दर कम है, वहां के विद्यालयों में वृहद स्तर पर अभियान चलाए जाने की हिदायत दी है। इसके अलावा शिक्षकों की तैनाती से लेकर बुनियादी सुविधाओं के लिए समयबद्ध तरीके से अभियान चलाए जाने, ऑपरेशन कायाकल्प से बेसिक शिक्षा परिषद के सारे विद्यालयों को आच्छादित किए जाने के निर्देश मुख्यमंत्री ने दिए हैं। योगी सरकार का यह कदम बेसिक शिक्षा में आमूल चूल बदलाव में दिशा में एक प्रयोग के तौर पर देखा जा रहा है।
खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye india.